प्रिये भक्तों, आज इस वीडियो में मैं पुरुशोत्तम मास महात्म की अध्याये तीसरा सुनाने जा रही हूँ, आशा है आप इसे ध्यान पूर्वक सुनेंगे रिशिकन बोले हे महाभाग नरके मित्र नारायन नारत के प्रती जो शुब वचन बोले वह आप विस्तार पूर्वक हमसे कहिए तब सूत जी बोले, हे द्विज सत्मों, नारायन ने नारत के प्रती जो सुन्दर वचर कहे, जैसे मैंने सुने हैं, वैसे ही आप लोगों से कहता हूं, आप लोग सुने, नारायन बोले, हे नारत, पहले महात्मा, शी क्रिश्चंद ने, राजा युदिष्टिर से जो कहा थ वै मैं कहता हूं सुनो, एक समय धार्मिक राजा, अजात शत्रु युदिष्टिर, छल प्रिय धित राष्ट के दुष्ट पुत्रों द्वारा, रूत कीड़ा में हार गए, सबके देखते देखते, अगनी से उत्पन हुई, थरम परायन दुरौपदी के बालों को दुष्ट दुष्षासन ने खीचा, और खीचने के बाद उसके वस्त उतारने लगा, तब भगवान किष्ट ने उसकी रक्षा की, पीछे पांडव, राज्य को त्याग काम्यकवन को चले गए, वहां अत्यंत क्लेश से युक्त वेवन के फलों को खाकर जीवन बिताने ल ये भगवान देव की सुत्मुनियों के साथ काम्यकवन में गए, उन भगवान को देखकर मृत शरीर में पुनह प्राण आजाने की तरह युदिश्टेर, भीम सेन, अरजुन, आदिक प्रेम विहल होकर सहसा उठखड़े हुए, और प्रीती से कृष्णा की गले मिले, और भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों में भक्ती से नमस्कार करने लगे, द्रौपदी ने भी धीरे धीरे वहां आकर आलस से रही थोकर भगवान को शीग्र नमस्कार किया, उन दुखित पांडवों को मृक्के जरम के वस्त्रों को पहन देख, और समत शरीर में धूली लगी हुई, रूखा शरीर चारों तरफ बाल बिख्रे हुए, द्रौपदी को भी उसी प्रकार दुर्बल शरुईर वाली और दुखों से घिरी हुई देखा, इस तरह दुखित पांडवों को देख कर वेवी अत्यंत दुखी हुए, भक्त वत्सल भगवान दितराष्ट के पुत्रों को जला देने की इच्छा से उन पर कुरुध हुए, विश्व के आत्मा बाहों को चड़ा गुरेर कर देखने वाले, करोडों काल के कराल मुख की तरह मुख वाले, धदक्ती हुई प्रले की अगनी के समान उठे हुए, होटों को दातों के नीचे जोर से दब को रावन पर जैसा क्रोध आया था, उस प्रकार से क्रुध भगवान को देखकर कापते हुए अर्जुन, कृष्ण को प्रसण करने के लिए द्रौपदी, धर्मराज तथा और भी लोगों से अनुमोदित होकर शीक्रही हाथ जोड़कर उनकी स्तुती करने लगे, जगत की रक्षा करने वाले हैं, हे प्रभो, क्या मेरी रक्षा आप ना करेंगे, जिनके नेत्र के देखने से ही ब्रह्मा का पतन हो जाता है, उनके क्रोध करने से क्या नहीं हो सकता, यह कौन जानता है कि क्या होगा, हे संहार करने वाले, क्रोध का संहार कीजिए, हे तात क पात हे जगतपते आप जैसे महापुर्षो के क्रोध से संसार का प्रले हो जाता है संपून तत्व को जानने वाले सर्व वस्त्वों के कारण के कारण वेद और वेदांग के बीज के बीज आप साक्षात श्री कृष्ट हैं मैं आपकी वंदना करता हूँ आप इश्वर हैं इस चराच चरात्वग संसार को आपने उत्पन किया है सर्व पंगल के मांगले हैं और सनातन के बीज रूप हैं इसलिए एक की अपराद से अपने बनाए समस्त विश्व का आप नाश कैसे करेंगे कौन बला ऐसा होगा जो मच्चरों को जलाने के लिए अपने घर को जला देता हो श्री नारायन बोले दूसरों की वीर्टा को मर्दन करने वाले अर्जुन ने भगवान से इस प्रकार निवेदन कर प्रणाम किया सूत जी बोले श्री क्रिष्ण जी ने अपने क्रोध को शांथ किया और स्वेम भी चंदर्मा की तरह शांथ हो गए इस प्रकार भगवान को शांथ देखकर पांदर स्वस्थ हुए प्रेम से प्रसन मुक एवं प्रेम विहल हुए सब ने भगवान को पड़ाम किया और जंगली कंद मूल फलादी से उनकी पूजा की नारायन बोले तब शरण में जान योग्य भक्तों के उपर किरपा करने वाले श्री कृष्ण को प्रसन्य जान विशेश प्रेम से भरे हुए नर्ब अर्जुन से बारम बार नमस्कार किया और जो प्रश्ण हमने आप से किय वही प्रश्ण उन्होंने श्री कृष्ण से किया इस प्रकार अर्जुन का प्रश्ण सुनकर श्री कृष्ण शनमात्र मन में सोचकर अपने सुहर्द बर्ग पांडवों को और व्रत को धारन की हुई ग्रौपदी को आश्वासन देते हुए वक्ताओं में श्रेश्ट श् हित कर वचन बोले, श्री कृष्ण बोले हे राजन, हे महाभाग, हे विभत्सो, अब मेरा वचन सुनो, आपनी यह प्रश्ण अपूर्व किया है, आपको उत्तर देने में मुझे उत्सार नहीं हो रहा है, इस प्रश्ण का उत्तर गुप्त से भी गुप्त है, रिश्यों को भी विदित नहीं है, फिर भी हे अरजुन, मित्र होने के नाते, अत्वा तुम हमारे भक्त हो, इस कारण से हम कहते हैं, हे सुवरत, वह जो उत्तर है, वह अति उग्र है, अता क्रम से सुनो, चैत्रादी जो बारह मास, निमेश, महीने के दोनों पक्ष, गडियों, प्रहर, त्री पहर, छे रितुएं, मुहूर्थ, धक्षिनायन और उत्तरायन, वर्ष, चारो युग, इसी प्रकार प्ररार्ध, तक जो काल के यह सब और नदी, समुद्र, ताला, खुएं, बावडी, वहियों, सोते, लता, औशधियां, नगर, गाउं, परवत, पुरियां, यह से पूजे जाते हैं, इनमें ऐसा कोई अपूर्व व्यक्ति नहीं है, जो अपने अधिश्टात्री देवता के विना रहता हो, अपने अपने अधिकार में, पूजे जाने वाले, यह सभी फल को देने वाले हैं, अपने अधिश्टात्री देवता के योग के महात्मे से, य ये सब स्वभाग्यवान हैं, हे पांडुनंदन एक समय अधिक मास उत्पन हुआ, उस उत्पन हुए असहाय निंदित मास को सब लोग बोले कि यह मल मास सूरी की संक्रान्ती से रही थे, अते पूझने योग्य नहीं है, यह मास मल रूप होने से छूने योग्य नहीं है, और शुब कर्मों में अग्रहय यह इस प्रकार के वचनों को लोगों के मुख से सुनकर, यह मास निरुद्योक प्रभारहित दुख से घिरा हुआ, अतीक खिन्नमन, चिंता से ग्रस्तमन होकर, व्यतित हिर्दे से मनासन की तरह हो गया, फिर वह धैरे धारन कर मेरी शरण में आया, हे नर बैकुंड भवन में जहां मैं रहता था, बहां पहुचा और मेरे घर में आकर, मुझे परम प्रशोत्तम को इसने देखा, उस समय अमुल्य रतनों से जडित सुवन के सिंहासन पर बैठे, मुझको देखकर यह भूमी पर साश्टांग दंडवत कर हाथ चोड़ नेत्रों से बार-बार आसूं की धारा बहाता हुआ, धैरे धारन कर गदगद वानी से बोला। सूत जी बोले, इस प्रकार महामुनी बद्रीनात कथा कहकर चुप हो गए, तब नारायन के मुख से कथा सुन भक्तों पर दया करने वाले नारदमुनी पुना बोले। नारद बोले, इस प्रकार अपनी पून कला से विराजमान भगवान विश्नु के निर्मल भवन में जाकर भक्ती द्वारा मिलने वाले, जगत के पाप को दूर करने वाले, जगत को अभैध्यान देने वाले ब्रह्मरूप मुकुंद जहां पर थे, उनके चरन कमलों की शर यहां पर तित्य अध्याय समाप्त हुआ, बोलिए ओम नमो भगवते वासुदेवायनमहा